नमस्कार, जय श्री कृष्णा। मैं राकेश SHIVANI ASTRO channel में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और जैसा कि आप लोगों को मालूम है कि हम लोगों ने एक ज्योतिष ज्ञान के नाम से सीरीज चलाई है, जिसके अंदर हम बेसिक से लेके astrology का और एडवांस तक पढ़ाएंगे। और अगर ये सारे पाठ, ये सारे लेक्चर जो अगर आप देख लेते हैं तो कोई शक नहीं है कि आप एक अच्छे ज्योतिष बन सकेंगे, इसमें कोई डाउट नहीं, आप बिल्कुल अच्छे ज्योतिष बन सकेंगे अगर आप सारे पार्ट्स इसके देख लेते हैं। तो पीछे हम लोगों ने ग्रह के कारकों की बात करी और ग्रह की उच्च राशि, नीच राशि, ग्रहों की दृष्टियों के बारे में बात करी है। आज थोड़ा हम चलेंगे ग्रहों की मैत्री की ओर। तो ग्रहों की मैत्री कैसे कैसे होती है, कौन कौन मित्र होते हैं किसी ग्रह के, कौन शत्रु होते हैं, वो बहुत जरूरी है कुंडली की प्रेडिक्शन में इस चीज को करना, क्योंकि प्रेडिक्शन में ये चीज देखी जाती है कि कौन सा ग्रह मित्र राशि में है, कौन सा ग्रह शत्रु राशि में है और कौन सा ग्रह हमारा सम राशि में है, या कौन सा ग्रह उच्च राशि में है या कौन सा ग्रह नीच राशि में। तो ये सब देखने के लिए ये मालूम होना जरूरी है कि ग्रहों के मित्र कौन कौन होते हैं और शत्रु कौन कौन होते हैं। ग्रहों के नैसर्गिक मित्र सम शत्रु, अब इसमें क्या है, नैसर्गिक मीन्स क्या है? देखिए, नैसर्गिक मीन्स ऐसा होता है कि आपके जो नेचुरली फ्रेंड हैं शुरू से, मतलब जो आपको पसंद करते ही करते हैं, आपसे कहीं भी कुछ प्रॉब्लम है, कोई दिक्कत है, लेकिन फिर भी थोड़ा दो दिन नाराज रहेंगे, लेकिन फिर आपको ही पसंद करेंगे, वो आपके नैसर्गिक मित्र होते हैं, नेचुरल रूप से मित्र होते हैं आपके। और कुछ लोग होते हैं जो कुछ टाइम के लिए आपके मित्र बन जाते हैं, फिर कुछ टाइम में जो काम हो जाता है उसके बाद वो मित्रता खत्म हो जाती है, उनको तात्कालिक मित्र बोलते हैं। तो नैसर्गिक मित्र जो है बहुत इंपॉर्टेंट होता है, इसको याद रखना कि ग्रहों के नैसर्गिक मित्र कौन से हैं, सूर्य के नैसर्गिक मित्र कौन कौन से हैं, चंद्रमा के नैसर्गिक मित्र कौन कौन से हैं। अगर वो आप याद रखेंगे तो बहुत ही अच्छा प्रेडिक्शन के अंदर आपका इस्तेमाल इसका कर पाएंगे। अब जैसे मैं आपको एक एग्जाम्पल देता हूं, भारत का अगर हम एग्जाम्पल लें तो रशिया, रूस जो देश है, रशिया जो देश है, वो भारत का नैसर्गिक मित्र है, शुरू से ही मित्र चला आ रहा है, परमानेंट मित्र है, तो वो भारत का नैसर्गिक मित्र है। उसके अलावा भारत की मित्रता टाइम टू टाइम किसी चीज पे या कोई मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग को लेके किसी ना अधिक अलग कंट्री से हो सकती है, लेकिन जो नैसर्गिक मित्र है हमारा, वो हमारा रशिया है, ये हम जानते हैं। तो ऐसे ही ग्रहों के भी नैसर्गिक मित्र और शत्रु होते हैं, उनको जानना भी बहुत आवश्यक होता है। तो ये दिए हुए हैं, ये टेबल जो है ये दिखाती है कि ग्रहों के नैसर्गिक मित्र कौन है, शत्रु कौन है। जैसे इस टेबल में आपको दिखाया गया है कि ये इधर आपके मित्र हैं, ये आपका मित्र है, और ये सूर्य है, तो सूर्य के मित्र कौन कौन हुए? चंद्रमा सूर्य का मित्र हुआ, मंगल सूर्य का मित्र हुआ, गुरु सूर्य का मित्र। तो ये तो सूर्य के मित्र हो गए। ये जो ऊपर दिए हैं ये सारे ग्रह दिए हुए हैं, नीचे मित्र सम और शत्रु दिए हुए। तो सूर्य के केस में अगर हम देखें तो चंद्रमा मित्र आता है, मंगल मित्र आता है, गुरु मित्र है, बुध लेकिन सम है। सूर्य बुध को सम मानता है। सम का मतलब क्या होता है? सम ऐसी चीज होती है जो शत्रुता और मित्रता के बीच की चीज होती है, ना तो शत्रु ही है और ना मित्र ही है। कहते हैं ना हेलो हाय की पोजीशन है, ठीक है भाई, जब मिल जाते हैं रास्ते में नमस्ते हो जाती है, बाकी ठीक है। तो ये सम की पोजीशन कहलाती है। तो सूर्य जो है बुध को सम मानता है, बुध से ना उसकी मित्रता है ना बुध से उसकी शत्रुता है, उसको सम का दर्जा प्राप्त है कि भाई ठीक है, मिल गए तो ठीक है, नहीं मिले तो ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। शुक्र सूर्य शत्रु किसे मानता है? सूर्य शत्रु मानता है शुक्र को और शनि को, ये सूर्य के शत्रु। इसी प्रकार अगर हम चंद्र के देखें, चंद्र ग्रह के जो मित्र हैं वो बुध और सूर्य हैं, और सम मंगल गुरु शुक्र शनि ये सम है। मंगल गुरु शुक्र शनि ये चंद्र के लिए सम है, और चंद्र का शत्रु अगर देखें तो कोई भी नहीं है। एक चंद्रमा ही ऐसा ग्रह है जिसका शत्रु कोई नहीं। ज्यादातर उसके सम ग्रह हैं या उसके मित्र हैं तो सूर्य बुध उसके मित्र हैं, बाकी मंगल गुरु शुक्र शनि उसके सम कैटेगरी में आते हैं। चंद्रमा बुध को सूर्य को तो मित्र मानता ही है, क्योंकि सूर्य देव और चंद्रदेव तो ये सब देवता हैं, और बुध को इसलिए भी मित्र मानते हैं कि बुध बेसिकली चंद्रमा की ही संतान है। जो इनके गुरु थे, गुरु उनकी पत्नी तारा के साथ बुध की चंद्रमा की जो संतान हुई थी उनको बुध कहते हैं। तो बुध बेसिकली चंद्रमा की संतान होने की वजह से चंद्रमा बुध को अपना मित्र मानते हैं, और मंगल गुरु शुक्र शनि इनको सम मानते हैं, मतलब ना मित्र है ना शत्रु है, मतलब ठीक है, इनके लिए ठीक होते हैं, ठीक फल देते हैं। अगर इनकी राशि में चंद्रमा बैठे हों, मंगल गुरु शुक्र शनि की राशि में, तो चंद्रमा अच्छा फल देता है, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। इसी प्रकार मंगल पे आ जाएं अगर, तो मंगल के जो मित्र हैं वो चंद्र है, गुरु है, सूर्य है, ये मंगल के मित्र हैं। शुक्र शनि सम है मंगल के लिए, शुक्र और शनि को मंगल सम मानता है, शुक्र और शनि को मंगल सम मानता है, और शत्रु मानता है बुध को। मंगल के लिए शत्रु एक है बुध, तो बुध को वो शत्रु मानता है। बुध के लिए अगर हम देखें तो सूर्य शुक्र उसके मित्र हैं, सूर्य को वो मित्र मानता है, शुक्र को वो मित्र मानता है। लेकिन यहां देखिए, यहां पे एक छोटा सा डिफरेंस है। बुध सूर्य को तो मित्र मानता है, बुध सूर्य को मित्र मानता है, लेकिन सूर्य बुध को सम मानता है।
सूर्य कहता है भैया मेरी तेरे से हाय हेलो है खाली, इसके अलावा कोई रिलेशन नहीं है, ठीक है मिल गए तो ठीक है, नहीं मिले तो भी ठीक है। लेकिन बुध उसको अपना फ्रेंड समझता है। बुध कहता है नहीं सूर्य तो मेरा फ्रेंड है, तो बुध सूर्य को अपना फ्रेंड मानता है, शुक्र को अपना फ्रेंड मानता है, मंगल गुरु शनि को वो सम मानता है, मंगल गुरु शनि को वो सम मानता है, और चंद्र को अपना दुश्मन मानता है। चंद्र को चंद्र को वो कहता है कि भाई ये नाजायज पिता है, उसको वो दुश्मन अपना मानता है। बुध का एक दुश्मन है चंद्रमा, जो खास दुश्मन है। गुरु के केस में अगर देखें तो गुरु के लिए चंद्र, मंगल और सूर्य तीनों मित्र हैं। सम है शनि, गुरु शनि को सम मानता है, गुरु शनि को सम मानता है, और शनि भी गुरु को सम मानता है। मतलब दोनों एक दूसरे से हेलो हाय का व्यवहार करते हैं, एक दूसरे से शत्रुता नहीं रखते। तो शनि गुरु के लिए सम की कैटेगरी में आता है, और बुध और शुक्र दोनों जो हैं ये गुरु के लिए शत्रु की कैटेगरी में आते हैं। शुक्र जो थे दैत्यों के गुरु थे, गुरु जो थे वो देवताओं के गुरु थे, तो दोनों में आपस में हमेशा ठनी रहती थी, तो जिसके लिए गुरु शुक्र को शत्रु मानता है। और लेकिन शुक्र फिर भी खास बात है कि शुक्र जो दैत्य गुरु हैं वो गुरु को अपना शत्रु नहीं मानते, गुरु को सम मानते हैं, क्योंकि एक दूसरे की वो इज्जत भी करते हैं। उन्हें मालूम है कि भाई गुरु और शुक्र जो हैं ये आचार्य के रूप में हैं, एक देवताओं देवताओं के गुरु हैं, एक दैत्यों के गुरु हैं, तो ज्ञानी हैं, आचार्य हैं, तो इसलिए एक दूसरे की ये हेल्प भी करते हैं। और कहते हैं कि यही दोनों ग्रह ऐसे हैं जो शुभ ग्रह माने जाते हैं, नैसर्गिक रूप से शुभ ग्रह माने जाते हैं, और इनकी राशि में कोई ग्रह बैठा हो तो कहा जाता है कि वो ग्रह शुभ ग्रह की राशि में बैठा हुआ है और इनकी राशि में बैठे ग्रह प्रसन्न होता है, अच्छे फल देता है। तो ये गुरु का हुआ। उसके बाद शुक्र पे आते हैं तो शुक्र के लिए बुध और शनि मित्र हैं, मंगल गुरु सम होते हैं उसके लिए, और चंद्र और सूर्य दोनों शत्रु होते हैं शुक्र के लिए। अब अगर हम शनि का देखना चाहें तो शनि के लिए क्या सिस्टम है, शनि का बता देते हैं कि शनि बुध और शुक्र को तो मित्र मानता है, गुरु को सम मानता है। देखिए गुरु भी शनि को सम मानता है, गुरु की देखें तो गुरु शनि को सम मानता है, गुरु भी कह रहा है ठीक है दोनों की हाय हेलो है। इसी प्रकार शनि भी गुरु को सम मान रहा है, यानी शनि भी जो है वो देवताओं गुरु को सम मानता है, बस इज्जत करता है, ऐसा कुछ नहीं कि मित्रता है, हाँ बस इज्जत करता है। और चंद्र मंगल सूर्य को शनि अपना शत्रु मानता है। सूर्य से तो इसलिए शत्रु मानता है कि सूर्य पुत्र हैं शनि, छाया के पुत्र हैं शनि, तो सूर्य और शनि जो है उनमें आपस में शत्रुता कर कहलाती है, इसलिए शनि सूर्य को शत्रु मानता है और सूर्य भी शनि को अपना शत्रु मानता है। तो ये थे नैसर्गिक मित्र और उनके देखने के तरीके। लेकिन इसमें ये टेबल आपको याद करनी पड़ेगी, क्योंकि प्रेडिक्शन के लिए इस टेबल को याद करने का और कोई तरीका नहीं है। ये टेबल आपको याद करनी पड़ेगी और याद करके ही आप ध्यान रख सकते हैं प्रेडिक्शन करते वक्त कि भाई ये अपने मित्र की राशि में बैठा हुआ है या अपने शत्रु की राशि में बैठा हुआ है। एक बार को तो मतलब मित्र और शत्रु का तो बिल्कुल प्रॉपर रूप से ध्यान देना है, ये तो जरूरी ध्यान देना है। और इसको देखने के लिए एक सिंपल तरीका और है लेकिन बहुत ऑथेंटिक तो नहीं, बट फिर भी काफी ऑथेंटिक है। मतलब उसको मान सकते हैं कि 95% ऑथेंटिक है। उससे आप मोटा मोटा आइडिया लगा सकते हैं उस तरीके से, अगर आप इस तरीके से करते हैं तो। इसमें क्या है, सिंपल मेथड है कि एक तरफ सूर्यदेव, चंद्रदेव, मंगलदेव और गुरुदेव, और दूसरी साइड में जो क्रूर ग्रह हैं, शुक्र है, शनि है, राहु है, केतु है। एक साइड में हमने ये सूर्य चंद्रमा देवताओं के गुरु देवता जो हैं वो ले लिए, सूर्यदेव, चंद्रदेव, मंगलदेव, गुरुदेव। एक साइड में हमने दैत्य ले लिए, शुक्र, शनि, राहु और केतु, और बुध को बीच में रख लिया बस। अब क्या है कि ये जो सूर्य चंद्र मंगल गुरु हैं, ये जो देवता हैं, इन सब में तो मित्रता है। सिंपल याद रखना है कि सूर्य का चंद्र मित्र है, चंद्र का सूर्य मित्र है, सूर्य का मंगल मित्र है, मंगल का सूर्य मित्र है। तो ये जो फ्रेंड्स हैं, सूर्य से लेकर चंद्र मंगल गुरु, ये आपस में मित्र हैं जो देवता हैं। इसी प्रकार जो दैत्य हैं, शुक्र, शनि, राहु और केतु, ये आपस में मित्र हैं। शुक्र का शनि मित्र है, शनि का शुक्र मित्र है, शुक्र का राहु मित्र है, राहु का शुक्र मित्र है। तो इस तरीके से दैत्य भी आपस में मित्र हैं। बुध जो है इनमें बीच में होता है, क्योंकि बुध का क्या है कि बुध के ये तो दैत्य तो सारे मित्र हैं, बुध के बुध के दैत्य तो सारे मित्र हैं, शुक्र भी मित्र है, शनि भी मित्र है, राहु भी मित्र है, केतु भी मित्र है। लेकिन बुध का चंद्रमा एनिमी है, एक एनिमी है, और बुध सूर्य को मित्र मानता है और मंगल और गुरु को सम मानता है। तो मोटा मोटा आप याद कर सकते हैं, ये देख सकते हैं कि बुध जो है चंद्रमा को अपना शत्रु मानता है, जो मेन चीज है। और मोटा आप याद कर सकते हैं कि एक तरफ देवता और एक तरफ दैत्य, देवताओं में आपस में मित्रता है, दैत्यों में आपस में मित्रता है, और देवता और दैत्य ये आपस में शत्रु है। यानी सूर्य शुक्र का शत्रु है, चंद्र का शनि शत्रु शत्रु है, तो इसलिए ये आपस में शत्रु माने जाते हैं कि ये देवताओं का ग्रुप हुआ, ये वाला ग्रुप देवताओं का हुआ, ये वाला ग्रुप हमारा दैत्यों का हुआ। तो देवताओं ग्रुप में आपस में मित्रता है, दैत्यों के ग्रुप में आपस में मित्रता है। देवता दैत्य के मित्र नहीं है, दैत्य देवता के मित्र नहीं। लेकिन सिर्फ बुध एक ग्रह बीच में ऐसा है जिसकी सभी दैत्यों से मित्रता है और देवताओं में सूर्य से मित्रता है, और बाकी दो से सम है और एक से वो शत्रुता रखते हैं चंद्रमा से। तो ये था मित्रता का, मित्र के हिसाब से कौन कौन किस ग्रह के मित्र हैं, ये मैंने आपको बताया। और इसके बाद एक तरीका है कि कैसे मित्र निकालते हैं, वो तरीका मैं आपको बताऊंगा कि अगर बाई चांस आप भूल जाएं, आप दोनों चार्ट्स को भूल जाएं, आप उस चार्ट को भी भूल जाएं, इस चार्ट को भी भूल जाएं, और सूर्य के ऊपर आपका आ जाए ध्यान या मंगल के ऊपर आपका ध्यान आ जाए कि मंगल के मित्र कौन है या सूर्य के मित्र शत्रु कौन है, आपको ये दोनों चार्ट्स भूल गए तो एक फॉर्मूला है, उस फॉर्मूले के थ्रू आप निकाल सकते हैं कि सूर्य के मित्र कौन है, शत्रु कौन है, सम कौन से। तो वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और आप मेरे इस चैनल को अगर अच्छा लगता हो तो सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। इसके अलावा एक जरूरी सूचना है कि हम लोग अपना एक एडवांस astrology का कोर्स स्टार्ट करने जा रहे हैं, तो जो लोग इंटरेस्टेड हैं वो उसके अंदर ज्वाइन कर सकते हैं। इफेक्टिव मैच मेकिंग का कोर्स भी हम लोग करा रहे हैं, अष्टक वर्क का कोर्स भी हम लोग कराते हैं, कुंडली देखते हैं। तो जो भी हमारी सुविधाओं का लाभ लेना चाहता है वो हमारे दिए गए नंबर पर संपर्क कर सकता है। धन्यवाद। जय कृष्ण, जय श्री कृष्ण।